जो क्वेश्चन जिसके ओपर 5,900 लाइक्स आए हैं हो है सर टॉक अबाउट मैस्टरबेशन प्रॉब्लम बिकॉस वी डोंट गेट सॉलूशन एनिवेर तो अब इस क्वेश्चन में बहुत बड़ी गरबड हो रखी है इस क्वेश्चन में पहले ही अब अब ही अगया है कि यह प्रॉब्लम है तो किआ हो अगर मैं कोओ यह प्रॉब्लम ही नहीं है प्रॉब्लम करेते engagements फैलो नांच्रोब्लम है पार्ट उफ लाइफ है कि आपना है का रहा ह३र अबता है कि scientifically कैसे नॉर्मल है, नाचुरल है सब मस्टरबेशन प्रॉब्लम नहीं है पर अगर ज्यादा होतो तो प्रॉब्लम है हाँ, राइट, इन्होंने बिल्कुत सही बात बोली है कि मस्टरबेशन प्रॉब्लम नहीं है बट अगर बहुत जादा होने लग जाए तो वो प्रॉब्लम है बट वो तो हर चीज में है ऐसी कौन सी चीज है जिसमें नहीं है पानी पीना बहुत अच्छा है आपकी बॉड़ी के लिए आठ से दस ग्लास अगर आप पानी पीओगे एक दिन में तो बहुत अच्छा है बीस-तीस ग्लास पीओगे तो क्या होगा प्रॉब्लम ही प्रॉब्लम है खाना आप खाओगे जितनी भूख है अगर उतना खाओगे तो कोई रिकत ही नहीं है अब अगर टेस्ट के ले खाओगे तो बहुत बड़ी प्रॉब्लम है मतला आपको भूख नहीं है बस खाये चले जा रहे हो टेस्ट के ले हर एक एगंटे में कुछ नो कुछ चर रहे हो इसको आप उससे भी लिंक कर सकते हो मैं डिरेक्ली ना बात करके थोड़ा गुमा करा के बात करूँगा ताकि थोड़ा ओक्वर्ड ना लगे आपको भी और मेरको भी तो सबसे पहली चीज तो यह क्लियर होनी बहुत जरूरी है हम सब को जो भी लोग मुझे देख रहे है अभी वीडियो में उनको कि यह कोई प्रॉब्लम नहीं है जिसका कि हमको solution निकालना है नॉर्मल है, नाचुरल है, पार्ट आफ लाइफ है करना क्या है? नमबर वन इसको जरूरत से ज़ादा importance नहीं देनी है नमबर टू, इसको suppress नहीं करना है हर चीज़ को अगर आप life में अपनी जगे पर रखो तो कोई भी problem नहीं है उससे ज़ादा importance दोगे तो problem है उसको ज़ादा ही suppress करोगे तो problem है As simple as that ठीक है, तो हमें भूख लगती है क्या यह problem है? क्यों नहीं है? Part of life है क्योंकि अगर भूख ही नहीं लगेगी और अगर हम खाएंगे ही नहीं तो जिन्दा कैसे रहेंगे? भूख नहीं लग रही है, यह problem है तो अगर आपके अंदर इस तरह की urges नहीं उठ रही है आपके एज हो चुकी है बच्चे हो तो बात अलग है तो प्रॉब्लम है, number one ठीक है, clear हो रहा है ना? कि भूख नहीं लग रहे है, तो प्रॉब्लम भूख लग रहे है, कोई प्रॉब्लम नहीं है जितनी भूख लग रही है, उतना आप खा रहे हो कोई प्रॉब्लम है? कोई प्रॉब्लम नहीं है खहा रहे हो टेस्ट के लिए, मज़े के लिए, तो problem ही problem है, मॉबाइल को जितना जरूओत है, उतना ही यूज़ करो तो कोई problem नहीं है, आठाट दस घंडे तक मोबाइल पर नगे रहो तो problem है, एक particular age के बाद में, if you're an adult, तो अगर थोड़ा बहुत कभी पॉन देख लिया तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, पूरा दिन पॉन ही देखते रहो तो प्रॉब्लम ही प्रॉब्लम है, समझ गए ना, हाँ, अगर देख रहे हो out of curiosity, कि आज चलो देखता हूं क्या हो रहा है, just to learn, just to understand, कि ठीक है, ये भी एक life का aspect है, चलो देखता हूं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, जहाँ पर भी आप सीख रहे होते हो तो वहाँ पर आप सीख करके ग्रो कर जाते हो, जहाँ पर सीख नहीं रहे होते हो, प्लेजर के लिए उसकाम को कर रहे होते हो, तो आप indulged हो जाते हो छीज करते हो, फिर आप नॉर्मल है। और कितना इंबनॉर्मल है। म Sing reme पे जागर के हम कहेंगे कि ये अदिक्शेन है और किस लिएपल कहेंगे कि नॉर्माल है। तो डूसारु आपन नॉर्मणल है। तो इसके उह बहुत हारी कुछ हो चुकी है है। depending upon your body type, तो वो आपको खुद कॉल लेनी है, कि आपके लिए कितना साही है, for somebody, it could be once in a week is okay, for somebody, once in a day is okay, but you need to take this call, based upon your understanding, is it the need of my body, or is it the desire of my mind, कि मेरी body ऐसा कुछ नहीं मांग रही है, लेकिन मैं जबरदस्ती पॉन देख करके, excited हो करके, जबरदस्ती कुछ करने की कोशिश करने, जबरदस्ती क्यों करता है, तो इस तरह से दिमाग लगाना होता है, समयता होता है, अपनी लाइफ को डिजाइन करना होता है, कुछ टाइम ऐसा होगा आपकी लाइफ में, जहां पर आप चाहो भी तो आपके पास में टाइम नहीं है यह सब करने का जैसे आप कहीं जॉब कर रहे हो या फिर आप पढ़ रहे हो किसी इंसिट्यूट में हो तो वहां पर तो आप शुरू नहीं हो जाओगे प्रोफेसर पढ़ा रहा है क्लास में तो तो आपको यह समझना है कि मेरा टाइम कहां पर खराब हो रहा है मेरी लाइफ कैसे खराब हो रही है पाउन की वज़े से और मैस्टरबेशन की वज़े इस समझ आ रहा है या और कॉम्प्लिक्रिट हो रहा है मतलब कि आप खाने के बारे में ना सोचते रहो क्यों ना सोचते रहो क्योंकि अगर आप खाने के बारे में ही सोचते रहे तो जो करने वाले और काम है वो कैसे करोगे सबसे आदा माइंड में खाने के बारे में कब आता है चवरत रखते हैं कभी देखो ना क्या होता है दुरिया में करवा चौत वाले दिन, जो ladies होती हूं, कैसे तूट करके पड़ती है रात को खाने के उब़र, सारे restaurants भड़े पड़े होते हैं, line लगी होती है, numbers चल रहे होते हैं, वो restaurant जो खाली भी पड़े होते हैं, वहाँ पर भी एक एगंटे की waiting होती है, इससे क्या समझ आ रहा है? कि जब हम अपने किसी desire को suppress करते हैं, तो हमारी भड़ास बहुत बुरे तरीके से वहाँ पर निकलती है. तो इतना suppress करो इमात अपने आपको, उससे क्या होगा? क्या मिलेगा आपको suppress करके? बस कहीं पर पढ़ लिया है, किसी से सुन लिया है, करना बुरा होता है, scientifically नहीं समझा. लाइफ में सब कुछ अच्छा है और सब कुछ बुरा है. पस समझना है हमको कि किस को किस तरीके से यूज़ करता है. इतनी अगर हमारे अंदर समझदारी हो, तो कुछ भी बुरा नहीं है, जहर भी बुरा नहीं है. जो हमारी medicines है, क्या वो poison नहीं है? तो क्या poison बुरा है? Poison भी अच्छा है अगर आप सही तरह से उसको use करो. जब करना है तब करो, जितना करना है उतना करो, limit में करो. जिसे अगर आप हफते में दो-चार बार ऐसा कुछ कर रहे है, that is okay, absolutely fine. बट दिन में आप चार बार कर रहे हो तो. Then it is an addiction. तो क्या बोलना है अपने आपको वहाँ पे? बहुत strong words बोलने हों. कि मुझे मैं ही control कर सकता हूँ और कोई नहीं करेगा. कौन करेगा आपको control, आपके महा करेगी? नहीं बेटा मत कर, उसको तो पथा भी नहीं है आप क्या कर रहे हैं. तो कौन control करेगा? आपको खुदी को करना पड़ेगा? तो करते क्यों नहीं हो? बुलने रहते कि मज़ा है, मैं अच्छा. कभी सोचते क्यों नहीं हो, कि मज़े से होगा क्या? अभी आपका क्या time है? अभी आपका जो time है, अभी जो आपकी age है, वो है अपना career बनाने की. ताकि आप किसी पर depend ना रहो अपनी पूरी life के लिए. सोचो अभी आपने यही सब करने में निकाल दी अपनी life. अपने आपको बोलना है, शीशे में गड़े हो करके अपनी शगल देखो. और बोलो, जिंदगी पर मुझे क्या, यह आथ हिलाते रहना है, यह कुछ काम भी करता है. वाइ नाट? ऐसे बोलना होता है अपने आपको, strong words बोलने होते हैं. तब ही आप अपने आपको control कर सकते हो, नहीं तो कैसे करोगे? यह pleasures आपको अपनी तरफ खीच लेंगे. आपको बोलना है, pleasure is not the end goal of life. It is just a part of life. It is not bad. आप कुछ खाते हो, उसमें आपको अच्छा लगता है खागरके. भूख लगी है, उसके बाद में खाया, तो अच्छा लगता है. यह अच्छा लगना जरूरी है. अगर अच्छा नहीं लगेगा खाने में, तो आप खाना ही बंद कर दोगे. प्यास लगती है, पानी पीते हो, अच्छा लगता है. तो प्लेजर अच्छा है, बुरा नहीं है. प्लेजर इस नॉट दिए इंड गोल. आपको प्यास नहीं है, बस पानी पीए चले जारे हो, पीए चले जारे हो, पीए चले जारे हो. कुछ भी इमेजिन करके, उससे क्या होगा? पॉन क्या है? एक फैंटेसी वर्ल्ड ही तो है, जहाँ पर हम खो जाते हैं जाकर के. रियालिटी में कहीं कुछ नहीं हो रहा है. रियालिटी में सिर्फ आपका एक मोबाइल है, या एक कम्प्यूटर है. आप सिर्फ इमेजिनेशन की एक दुनिया में खोए पड़े हो. वाइल वाचिंग पॉन, ध्यान दो वाँपर हो क्या रहा है? तो आप देखो कि जैसी आपका ध्यान स्क्रीन में जाएगा, तो अंदर बॉड़ी में बहुत तरह की सेंसेशन होने लग जाएगी. मतलब आप होश से बेहोश हो रहे हो, आपका कंट्रोल अपने उपर से जा रहा है, तो अगर इस चीज़ को आप देख पाओ, यह जदा हो रहा है आप लोग के लिए या समझ आ रहा है? यह बड़ा असान है करना, कोई मुश्किल नहीं है, आज जा करके करना, जैसे देखते रहे तो, हमें पॉन को प्रमोट नहीं कह रहा है, आप उसमें खो जाओगे, मतलब आपका कंट्रोल अपने माइंड पर से गया, आप कंट्रोल आपका किसके हाथ में है? जो स्क्रीन पर दिख रहा है, उसके हाथ में है, और कई तरह की बॉड़ी में सेंसेशन हो, फिर एक सेकेंड में अपना ध्यान, मुबाइल की तरफ ले जाओ, देखो उस मुबाइल के बटन्स देखो, जैसी वो देखो कि बॉड़ी में सेंसेशन होनी बंद हो जाएंगे, जो अब एकसाइट हो रहे थे न, वो खदम हो जाएंगे, यह एकसाइटमेंट क्या है, एक सपने के जैसा है, यह समझना है कि वो जो में मुबाइल में देख रहा हूं, वो रियालिटी नहीं है, वो कच्रा है, कुछ नहीं है, तो सपने के बीचों में इतना एक्साइटेड क्यों हो रहा हूं, तो आपको फर्क पता होना चाहिए, सपना क्या है, रियालिटी क्या है, ताकि reality में जब आप किसी relationship में enter करोगे किसी person के साथ में तो उसको touch करो तो आपके mind में वो पहुन नहीं होनी चाहिए जो आप देखते आए हो तो कि वो fantasy उस reality से बिलकुल अलग है सर्थ मुझे पता नहीं कि मतलब ऐसा सब के साथ होता है मेरे साथ है सर्थ मेरे साथ तो है at least की सर्थ आज़ेज आती है और उसके पर pleasure के चाहिए जैसे भी हो चीज़ करते भी है बचसे मेरे साथ क्या होता है कि ऐसा करने का जो pleasure आता है उसकी बाद regret की feeling आद लगती है बुक टच करने का मन ने करता है बहुत बुड़ा लगता है कि नहीं करने चाहिए था वो क्या चीज है यह मैं आपको यह कह सकता हूँ कि लाइफ में कभी भी regret नहीं होनी चाहिए इस बात को मेरी गांठ बांदो अच्छे तरीके से आप चाहे कुछ गलत से गलत भी कर जाओ अगर उस गलती से आप सीख रहे हो तो वाँ पर regret की कोई गुजाईश नहीं हो मैं लाइए माँ समझो कि मैं गलती ही ना करूँ कि मैं एक बार को सोच लूँ कि हाँ अब मैंने अपना एक यह fix कर दिया हफते में तीन दिन तो तीन दिन तो तीन दिन नेगेटिवली हुई तो बंद कर दो उस काम को पॉसिटिवली हुई करो ना तीन मर को बन रोग रहा है साथम बात As simple as that मतलब don't create unnecessary rules in your life and don't get stuck in those rules मतलब आप खुदी अपने एक बिलीब बना रहे हो और खुदी उसमें जागर यह फस रहे हो फिर खुदी दुखी हो रहे हो साथमाट कोई impact नहीं होता है बस एक feeling में दिमाग में stuck है कि ऐसा किया और यह गलत हुआ है कुछ हाँ तो यह गलत सही को हटा दो कुछ भी गलत सही नहीं है अगर आम सीख रहे हैं तो सब कुछ सही है गलत सही क्या होता है लाइफ का experience है आपको एक body मिली है जिसके अंदर कुछ urges उठी उसके इसाफ से आपने act किया कोई crime तो नहीं किया ना यह नाट committed a crime वो किया देन regret होनी चाहिए पर इस यह नाट committed a crime आपने गलत किया किस बेस पे मुझे लग रहे है गलत है जो सकता हो सही ही हो उस ताम पर अगर आप नहीं करते तो हो सकता है पागल खाने पहाँ है यह आप से कुछ और हो जाता है ठीक है जी, clear है ना Sir, जैसे कि मैं यह जाना चाहरा हूं कि हमारी लाइफ हो साची से इंपोर्टेंट्स होती है और कभी-कभी मतलब इंपोर्टेंट्स चीज कर रहे है देख उसको सेक्सोल अट्रेक्शन आलाता है पीछ में तो मैं यह मतलब यह जाना चाहरा हूं कि हाव तो में कि बैलेंस बिट्वीं दा सेक्ष्वल अट्रेक्शन अन इंपोर्टेंट्स इन मालाइफ यह जाएफ प्लीज फिर इस अट्रेशन और अट्राक्शन तो अट्रेशन तो इसका रूट कास्किया है बोडी ऐसी ही है इस तरह के डिजार्स होना नाचरल है तो अब इस डिजार्स को आप कैसे पूरा करोगे एक तो यह है कि आप किसी और बेडिपेंड नहीं हो रहे हो तो इस मैस्ट्रबेशन अट इस मच बेटर देन गूइं तो अप्रॉस्टिटूट गेटिंग इंटू अल काइंज ओ कॉंप्लिकेशन या फिर किसी परसन को आप जूट बोल करके उसको बोल करके यह बेटर है या मैस्टूबेशन बेटर है मैस्टूबेशन इस अनीडे बेटर देन ओल दीस थिंग वह एक कहावत है न अपना चलिए विश्यू आल दे बेरी बेस्ट थैंक यू सब्सक्राइब